आज मैं लेकर आई हूँ बिना प्याज टमाटर के बनी हुई टेस्टी सब्ज़ी की recipe. बहुत ही सिंपल recipe और बहुत ही सिंपल इंग्रेडिएंट हैं, तो जल्दी बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम एक बोल में आधा कप बेसन ले लेंगे। अब इसमें आधा चम्मच हल्दी और इसके साथ ही में स्वाद अनुसार या फिर एक चम्मच नमक डाल देंगे। अब इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और जो बेसन में गुठलियाँ हैं उन्हें तोड़ लेंगे। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते हुए एक गाढ़ा घोल तैयार कर लेंगे। पहले थोड़ा थोड़ा ही पानी ऐड करिएगा और अच्छे से मिक्स करते जाइएगा ताकि इस बेसन के घोल में ज़रा भी लम्स ना रहें। अभी मैंने इसमें आधा कप पानी ऐड किया है। सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई और इसमें ज़रा भी लम्स नहीं है। अब इसमें हम एक चौथाई कप पानी और ऐड करेंगे और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। टोटल मैंने इसमें तीन चौथाई कप पानी ऐड किया है और इसी के साथ हमारा बेसन का घोल बिल्कुल रेडी। इसे हमें थोड़ा पतला रखना है। कलछी के ऊपर बेसन की लेयर आ गई है, मतलब घोल बिल्कुल सही है। यह घोल हमें थोड़ा पतला चाहिए, जैसे डोसे का बैटर होता है ना, बिल्कुल वैसा ही चाहिए ये हमें। अब इस घोल को हम थोड़ी देर के लिए साइड में रख देंगे। अब सब्ज़ी के लिए मसाला बना लेते हैं। अब एक ग्राइंडर जार में एक चम्मच साबुत धनिया ले लेंगे, एक चम्मच राई, एक चम्मच जीरा, सात से आठ काली मिर्च, दो लौंग, दो हरी इलायची, एक बड़ी इलायची, ये ना हो तो इसकी जगह आप एक हरी इलायची ले लें, एक इंच दालचीनी, दो हरी मिर्च, दो इंच अदरक, सात से आठ लहसुन और आधा चम्मच नमक डालकर इन सभी को अच्छे से पीस लेंगे। ये देखिए सारी चीज़ें अच्छे से दरदरी से पिस गई हैं। इन्हें हम चम्मच में से इकट्ठा कर लेंगे। अब इसमें थोड़ा सा पानी डालकर इसका हम बिल्कुल बारीक पेस्ट रेडी कर लेंगे। और ये देखिए हमारा सब्जी का पेस्ट बिल्कुल रेडी है। मैंने इसे जितना महीन हो सके उतना महीन पीसा है। हमारा पेस्ट बिल्कुल रेडी है। गैस पर मीडियम फ्लेम पर तवा रख देंगे और इस पर थोड़ा सा Oil डालकर तवे को Oil से अच्छे से ग्रीस कर लेंगे। अब इसके ऊपर हम थोड़ा सा बेसन का घोल डाल देंगे और चीले की तरह इसे हम हल्के हाथ से फैला देंगे। इसे हमें कोई गोल शेप नहीं देनी है, बस कलछी से हल्का फैला देना है। ध्यान रखिएगा तवा बहुत ज़्यादा तेज़ गर्म ना हो। अगर तवा बहुत ज़्यादा तेज़ गर्म रहा ना, घोल डालते चीला नीचे से तुरंत ब्राउन हो जाएगा। घोल फैलाने के बाद ऊपर की लेयर बस कुछ ही सेकंड में ड्राई होने लगेगी। जब यह ऊपर से हल्का ड्राई होने लगे ना, तो हम इसे इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे और फोल्ड करने के बाद इन्हें हम मीडियम फ्लेम पर दोनों साइड से हल्का ब्राउन होने तक पकने देंगे। इसे हम साइड कर देंगे और इसी तरह हम दूसरा चिलाई बना लेंगे। बस अब इन दोनों को हम नीचे से ब्राउन होने तक सिकने देंगे। और ये देखिए ये दोनों साइड से अच्छे से पक गए हैं, बहुत ही बढ़िया कलर आया है। इन्हें तवे से उतार लेंगे और किसी जाली वाले बर्तन में रख देंगे ताकि ये जल्दी ठंडे हो जाएं। यह ऐसे भी खाने में बहुत अच्छे लगते हैं।
ये देखिए, मैंने एक लीटर करीब थोड़ा सा बेसन का घोल बचा लिया है, जिसका इस्तेमाल हम सब्ज़ी में करेंगे। इसे हम ग्रेवी में ऐड करेंगे बाद में। इससे जो ग्रेवी है थोड़ी गाढ़ी हो जाएगी। नेक्स्ट अब ग्रेवी बना लेते हैं। कढ़ाई में तीन से चार बड़ा चम्मच सरसों का तेल ले लेंगे। सरसों के तेल की जगह आप जिस भी कुकिंग Oil का इस्तेमाल करते हैं, आप उसका इस्तेमाल करें। जब Oil अच्छे से गर्म हो जाएगा तो इसमें हम आधा चम्मच हल्दी और एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे। इससे ग्रेवी में कलर बहुत बढ़िया आएगा। गैस की फ्लेम को लो रखिएगा। इन्हें एक बार अच्छे से Oil के साथ मिक्स कर लेंगे। अब इसमें जो हमने पेस्ट बनाया था मसालों का, उसे डाल देंगे। सारे मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इन्हें मीडियम फ्लेम पर तीन से चार मिनट के लिए लगातार चलाते हुए भून लेंगे। तीन से चार मिनट पकाने के बाद जब मिक्सचर थोड़ा सा ड्राई हो गया है, अब इसमें आधा चम्मच अमचूर पाउडर ऐड करेंगे और एक चम्मच भुनी हुई कसूरी मेथी को इस तरीके से हाथों पे क्रश करके डाल देंगे। इन्हें ग्रेवी के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इन्हें हमें वापस से तीन से चार मिनट के लिए लगातार चलाते हुए भून लेना है। इसमें हमने काफ़ी सारे खड़े मसाले ऐड किए हैं। मसालों को जितना ज़्यादा अच्छे से भुनेंगे, सब्ज़ी का टेस्ट उतना ही बढ़िया आएगा। तीन से चार मिनट भून लेने के बाद मसालों ने Oil रिलीज़ कर दिया और अच्छे से पक भी गए हैं। अब इसमें हम पानी ऐड करेंगे। सो मैंने भी इसमें एक कप पानी ऐड किया है और जो हमने बेसन घोल बचा के रखा था ना, उसे भी इसमें ऐड कर देंगे। इससे ग्रेवी थोड़ी गाढ़ी तो होती है, प्लस ग्रेवी टेस्ट भी बहुत बढ़िया आता है। इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे ढककर तब तक पकाएँगे जब तक ग्रेवी में उबाल ना आ जाए। ये देखिए, मैंने सारे पीसेस को जाली के स्टैंड पे रख दिया था, जिससे जल्दी ठंडे हो गए हैं। ठंडे होने के बाद ये थोड़े सख्त हो गए हैं और अच्छे से सेट हो गए हैं। अब इनके पीसेस कट कर लेंगे। ये देखिए, ये अंदर तक अच्छे से पक गया है और सब्ज़ी में इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। तो हम सारे पीसेस को कट करके रेडी कर लेंगे। अब ग्रेवी को चेक कर लेते हैं। ये देखिए, ग्रेवी में बढ़िया उबाल आ गया है। ग्रेवी अच्छे से पक गई है और काफ़ी अच्छी गाढ़ी भी हो गई है। आपको ग्रेवी गाढ़ी पतली जैसी चाहिए, अपने हिसाब से पानी ऐड करिएगा। इसी समय इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे। ध्यान रखिएगा, बेसन के जो पीसेस हैं उसमें भी नमक है और मिक्सी में पीस कर जो हमने मसाले बनाए थे उसमें थोड़ा नमक ऐड किया था। और इसी के साथ हमारी ग्रेवी बिल्कुल रेडी है। अब इसमें जो हमने बेसन के पीसेस कट किए थे उन्हें डाल देंगे। इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक उबाल आने तक इन्हें पकने देंगे। इसी के साथ ग्रेवी में उबाल आ गया है। अब गैस को बंद कर देंगे और इसी के साथ हमारी सब्ज़ी बिल्कुल रेडी है। बहुत ही टेस्टी बनती है सब्ज़ी, कोई बता नहीं पाएगा कि आपने इसे बिना प्याज टमाटर के बनाया है। लास्ट में इसमें धनिया पत्ती डाल देंगे और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसे आप सिंपली रोटी या पराठे के साथ सर्व कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी बनती है सब्ज़ी, एक बार ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको recipe पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।